हेलो दोस्तों मैं सोरों मलिक आप सभी का टोपिक इस्टेडि में स्वागत करता हूँ देखे दोस्तों NTPC 2019 के लिए मैं पूरा कोर्स कम्पलीट करा रहा हूँ आपको 30 दिन में 90 वीडियो अपलोड करके और इन 90 वीडियो में मैं आपको रीजिनिंग मैत और जीके का पूरा कोर्स कम्पलीट कराऊंगा टोपिक वाइस तो आप सभी वीडियो के टाइमिंग नोट कर लीजे और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल इकन को ओन रखे ताकि वीडियो अपलोड होती आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए और जितना हो सके अपने दोस्तों को भी बताएगा इस कोर्स के बारे में अपने भाई बैन को जो भी प्रपेशन कर रहे हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा हेलफूल कोर्स है दोस्तों इसमें मैं आपको डारेक्ट वो सारे कोशन करा रहा हूँ जो कि फिक्स पैटर्न के है जो एंटी पीसी में कहीं बार आ चुके हैं ठीक है अगर आपको टाइम दे दिया गया तो आपसे पूछ ली जाएगी गती अगर आपको इस्पीड यानि की गती दे दी जाएगी तो आपसे पूछ ले जाएगा टाइम बट दोनों की जो लंबाई है उनको प्लस करना है इस चीज़ को जहान रखेगा तो यहाँ पे जो आपकी लंबाई आजएगी दोस्तों यानि की लेंद कितनी हो जाएगी 125 मिटर प्लस 75 यानि की टोटल आपकी 200 मिटर की लंबाई आगए ठीक है अब यहाँ पे इस लंबाई को ये 10 सेकिंड में पार करती है ट्रेंड कितने 10 सेकिंड में पार कर लेती है तो इसको 10 से भाग कर लिजे क्या आज एक आपका देखे स्पीड का फॉर्मुला होता है सिधा सिधा सा distance upon me time distance आपको 200 मिल चुकिया time आपका 10 सेकिंड ने 0 से टिवाइड कर दिजे 20 मिटर पर सेकिंड आपकी चालागी बट कोशन में तो आपको 20 मिटर पर सेकिंड नहीं दिख रहा है तो इसका मतलब इस 20 मिटर पर सेकिंड को आपको किलो मिटर पर आर में बदलना पड़ेगा कैसे बदलते हैं दोस्तों सभी को पता है 20 की multiply हम कितने से कर देंगे 18 बटे 5 से जब भी मिटर से किलो मिटर में जाएंगे जहां रखेगा तो 18 बटे 5 से multiply होगी और जब भी किलो मिटर से मिटर में आएंगे तो 5 बटे 18 से multiply होगी याद रख लीजिए यह कई बार confuse कर देता है तो देखें आपे कितना होगा पांचोख 20 और 18 की चार में कर देंगे दोस्तों कितना होगा 72 किलो मिटर परती घंटा यानि कि यहाँ पे जो ट्रेन की गती है वो यह हो जाएगा 72 किलो मिटर पर आर राइट आंसर मैं आशा करता हूँ कि आप सभी student को समझ में आगे होगा इस type की question कहीं बार आते दोस्तों ठीक है easy question था चले next question को देखते है दोस्तो question number 2 बहुत interesting है और यह कहीं बार railway में आया है देखते हैं कितने student इसका सही आंसर कर पाते हैं इस question में बोला जा रहा है एक लड़का railguardi में बैठा हुआ यह notice करता है कि वह 60 second में 31 telephone के post गिन सकता है दोनों post के बीच की जो दूरी है यानि कि दो post की जो बीच की दूरी है वो 60 मिटर दूरी है तो railguardi की गती क्या होगी यहाँ पे भी आपको speed बतानी है दोस्तों मान लीजे यह कुछ इस तरीके से 31 post होगे ठीक है यह सारे के सारे जो post होगे 31 post होगे हर एक post के बीच की दूरी कितने है 60 मिटर की है तो मैं मान लेता हूँ 60 इसमें 60 60 60 इस तरीके से चल रहा होगा बट जो यहाँ पे लास्ट वाला 31 post होगा उसकी तो दूरी नहीं count करेंगे तो आप मुझे यह बतेए यह railguardi में बैठे वे वेक्ती ने जो यह बैठा वे वेक्ती है इसने यहाँ से जो लड़का है यहाँ से लेकर यहाँ तक की कितनी दूरी cover कर ली तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की दोस्तों मैं count करूंगा तो यह एक minus कर लें क्योंकि लास्ट वाला जो पॉल है जो आपका यह पॉल है इससे आगे की दूरी हम नहीं count करेंगे तो 30 multiply दोस्तों 60 कर लेंगे अनकी कितना आजएगा total 1800 meter की दूरी इसने cover की कितने समय में 60 second में क्योंकि 60 second में इसने 31 telephone के post गिन लिए तो इसका मतलब इसने 60 second में इन 31 polo को गिना है तो इनके बीच की सारी दूरी cover कर ली होगी तो इनके बीच की दूरी cover किये दोस्तों तो इसने कितने second में कर ली 60 second में अब 30 meter per second कम में तो आपको question नहीं दे रखा है तो यहाँ पे आप इसको भी बदल लेंगे 30 multiply 18 upon 5 यानि कि 6 time जाएगा और यह 8 रगी multiply करेंगे 108 km परती घंटा यानि कि option be right answer हो जाएगा दोस्तों इसमें जो समझने वाली बात थी सिर्फ यही थी कि हम इसमें last वाला जो पोल है इसको count नहीं करेंगे और यही question को important बना देता है मैं आसे करता हूँ कि आप सभी student को यह question समझ में आगया होगा इस type के question कहीं बार railway में आते हैं अगर next time पूछ जाएगा तो आप सभी कर लेंगे ठीक है चले next question को देखते हैं दोस्तो next question बहुत ही आसान है और यह NTPC 2016 में पूछा गया था तो एक बार इसको try करिए और अभी इसी type के question RRBJ में भी पूछा गये थे तो इस question में बोला गया है एक 1500 मिटर लंबी रेल गाड़ी 24 किलोमेटर परती घंटा की रवतार से चल रही है रेल गाड़ी दुआरा एक खंबे को पार करने में लगने वाला समय ग्यात करिए देखिए अभी मैंने बताया था सबसे पहला question जब भी रेल गाड़ी ऐसी चीज़ को पार करते जिसकी लंबाई होती है तो उसको हम plus कर लेते हैं ठीक है बट यहाँ पर बात की जारी है खंबे की तो खंबे की height तो होती है बट कुछ यहाँ पर ऐसे लंबाई नहीं होती है लेंद कुछ नहीं होती है तो इसका मतलब लंबाई इसकी कुछ आपकी लेंद नहीं होगी तो इसका मतलब आप क्या करेंगे जो भी रेल गाड़ी की लंबाई होगी सिर्फ वो ही लंबाई लेंगे और जो भी रेल गाड़ी की चाल होगी उसी से उसको भाग कर देंगे बस इतना ही करना है क्योंकि अगर किसी भी ऐसी चीज को आप लेते हैं तो ट्रेन की चाल कुछ भी पूछ लिए आता है इस तरीके से तो यहाँ पर आपसे जब भी ऐसे कोशन आपसे पूछा जाए तो जो भी ट्रेन की लंबाई होती है दोस्तो ट्रेन की लंबाई को ट्रेन की चाल से यानि की रिल गारी की चाल से भाग कर देते हैं यहां पर जो आपकी ट्रेन की लंबाई हो किटने 150 BROWN अब एक चीन का ज्यान रखेगा यहां पे किलोमिटर में रखा है यहां पे मिटर में जब भी आपको लेंग्ध में में रखी हो और इस्पीड रख्यो में बदलेंगे तो क्या करेंगे इसका 54 में मल्टिप्लाई करेंगे पांच बटे अठा रगी मैंने अभी बता था आपको जब भी किलोमेटर से मिटर में जाएंगे तो पांच बटे अठा रगी मल्टिप्लाई होगी तो यहां से आपका कितनी बार हो जाएगा तीन बार और पांटी या पंदरा यानि कि पंदरा मिटर पर सेकिंड इसकी चाला गई अब डेड़ सो को आप पंदरा से भाग करेंगे देखे बहुत सिंपल सा कोशन है तो कितना आज एगा दस सेकिंड यानि कि 10 सेकिंड यानि कि ओप्शन भी मैं आशा करता हूँ कि आप सभी को ये question समझ में आगे होगा दोस्तो एक चीज मैं आपसे बोलना चाहूँगा बिल्कुल भी मैं बोलना नहीं चाहता हूँ बार बार अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो एक भी student ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो like ना करे अगर आपका question को देखते हैं दोस्तो question number 4 भी बहुत important है और इस ये मतला fix type के question है जो fix pattern के question होते है जो कि railway हमेशा पूछता है तो इस question को भी दोस्तो ट्राइ करिए और मुझे बताइए कि आप answer कर पाई या नहीं कर पाई इस question में बोला जा रहा है एक 250 मिटर लंबी rail गाड़ी एक विद दोस्तो सबसे पहले आपको यहाँ पर train की जो है लंबाई दे दी गई है और train की बताती है कि खंबे को 8 second में पार कर लेते हैं तो यहाँ से हम speed निकाल सकते हैं train की चाल कितनी है क्योंकि मैंने भी आपको बताता है जब भी train किसी भी खंबे को पार करती है तो हम क्या मान ले कि जो ट्रेन की लंबाई है उसी की चाल से भाग कर देंगे तो यहां पर हम कुछ इस परकार यह समय निकाल देंगे आपका जो टाइम है सोरी टाइम बराबर डिस्टेंस अपोन में स्पीड अब आपको क्या क्या दे रखा है टाइम दे रखा है एट सेकिंड और डिस्टेंस देखे मैं इसको यहां से रेज करता हूँ 31.25 मिटर पर सेकिंड आपकी क्या आगई यह स्पीड आगे ट्रेन की 250 को आट से भाग करने पर यह मिलेगा और यह आपकी चाल आजाएगी सभी को समझ में आगे होगा इतना कोई प्रोब्लम नहीं है फिर यहां पर बताया जा र ट्रेन की लंबाई और प्लेटफोर्म की लंबाई को प्लस करके इस स्पीड से भाग किया गया होगा समझ गया आप इतना अगर आप इतना समझ चुके हैं तो यहां पर ट्रेन की लंबाई प्लस प्लेटफोर्म की लंबाई को प्लस किया होगा और स्पीड से भाग किया हो की लंबाई पता चल देगी आप मानते हैं इस बात को यहां पर दोस्तो 31.25 की मल्टिप्लेजर में 20 में करता हूं तो कितना आता है यहां पर यह आपका सम्तिंग सम्तिंग 625 मिटर आजेगा 625 मिटर टी और पी यानि की आपकी ट्रेन और प्लेटफॉर्म की दोनों की लंबाई है दोस्तो हमें यहां पे जब पता है कि ट्रेन हमाई 250 मिटर लंबी है तो इसमें से 250 को हम माइनस कर लेंगे तो कितना बचेगा आपका यहां पे 375 बच जाए तो प्लेटफॉर्म की लंबाई 375 मिटर आजेगा अनि की option A is the right answer मैं आसा गरता हूं कि यह question आपको 100% समझ में आयोगा दोस्तो अगर आपको इस समझ में आया तो प्लीज वीडियो में मुझे comment करके जरूर बता दीजेगा कि समझ में आ गया और अगर समझ में नहीं आ तो तब भी बता दीजेगा क्योंकि अगर आप तब तक मेरे को बताएंगे नहीं कुछ चीज की मेरी कुछ समझ में नहीं आया और फिर कोई भी आपका doubt है कि क्या मेरे को improve करना चीए पढ़ाने में वो सारी चीज़ आपना feedback बताया करें ठीक है तब ही एक अच्छी वीडियो एक अच्छी quality की वीडियो बन पाएगी ठीक है दोस्तों चलिए फिर next question पर चलते हैं दोस्तों question number 5 भी बहुत ही important है मैं सारे के सारे question जीतने भी लेका हूँ सारे ही important है तो एक भी question को miss मत करिएगा इसमें बोला जा रहा है कि 126 km गंटे की चाल से चल रही एक रेल गाड़ी की लंबाई मिटर में क्या होगी यह आपको बताना है दोस्तों आप मुझे यह बताइए हमें यहाँ पर बता चला 126 km पर ती गंटा की चाल से चल रही है रेल गाड़ी और 72 km पर ती गंटा की चल रही है आपकी कार ठीक है तो अब यहाँ पर एक मतलब वह आता है जब भी दो moving object अब moving object वाली बात आ गई एक तो आपका train move कर रही है एक आपकी car move कर रही है अब car की भी आपकी कुछ लंबाई हम नहीं मानते हैं दोस्तों ठीक है कार भी हम लंबाई हम कभी नहीं मानते हैं गर car आपको कोशन में लिखा हूँ बिलता है तो उसकी कुछ लंबाई होत जब एक ही दिशा में जाते हैं तो दोनों की चाल का अंतर लेते हैं यानि कि 126 km परती गंटा की चाल से रेल गाड़ी जा रही है और 72 km परती गंटा की चाल से आपकी कार जा रही है ठीक है तो इन दोनों की चाल का अंतर लेंगे मान लीजिए दोनों एक दूसरे की तरप को आती इस तरी के एपोजिट डिरेक्शन में आती है उस कंडिशन में दोनों की चाल को पलस करते दोस्तों अब याद रखेगा अगर दोनों moving object एक ही दिसा में जा रहे हैं और उसमें से सिर्फ एक की लंबाई है रेल गाड़ी की लंबाई है केवल दूसरी कार है तो उस condition में जो भी रेल गाड़ी की लंबाई होगी जो भी रेल गाड़ी की लंबाई होगी सिर्फ उसको भाग कर देंगे तो रेल गाड़ी की लंबाई मैंने लिख लिए length of train को divide करेंगे किससे दोस्तों दोनों की चाल के अंतर से क्योंकि दोनों एक ही दिशा में जा रही है तो दोनों का अंतर कितना हो जागा 126-72 दोस्तों कितना आजेगा 54 तो 54 किलोमेटर पर ती घंटा को दोस्तों मिटर पर सेकिन हो बदलेंगे 5 बटे 8 की multiply करके तो 15 मिटर पर सेकिन आजेगा ठीक है तो अब दीके length of train मैंने क्यों लिए क्योंकि दोनों जो moving object जा रहे है इसमें केवल length जो है train की है अगर दोनों moving object की length होती जोनों train होती है तो दोनों की length को plus करते और दोनों की चाल के अंतर से भाग करते ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों जो speed आए वो कितनी आगी आपकी 15 मिटर पर सेकिन आगी ठीक है और यहाँ पर जो time दिया है वो 40 सेकिन दिया है तो यहाँ पर मैं 40 सेकिन लिख लेता हूँ आपसे rail guardi की लंबाई पूछी कही है कुछ नहीं करना बस cross multiply करते है जब 15 में 40 की करेंगे कितना हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर length of train को मैं x लिख लेता हूँ और यह आपका 15 की 40 में होगा तो दोस्तों 600 मिटर आजएगा यानि कि जो train की लंबाई है वो 600 मिटर हो जाएगी देखें कोशन बहुत आसान है एक बार और फिर से मैं इसमें कुछ और एड़ करके बताता हूँ मान लिजे train दो opposite direction से आती यानि कि यह car और यह तो उस condition में दोस्तों length of train तो same रहती यानि कि x मानते क्योंकि हमें नहीं पता और 15 मिटर पर सेकिंड की जंगे आप इन दोनों को plus करते और इन दोनों को plus करने के बाद में तब आप 5 बट अठार से multiply करके तब चाल निकालते तब आपकी condition दूसरी हो जाती एक चीज़ को और समझे मान लीजिए दोनों train आपकी दोनों की दोनों train होती ठीक है दोनों की दोनों train होती है दोनों की लंबाई होती कुछ तो उस condition में train 1 को plus करते और train 2 को भी plus करते लें तो second train को भी plus करते दोनों की train को plus करके दोनों की चाल से ही भाग करते ठीके बस दोनों की चाल में एक चीज का difference रहेगा अगर दोनों opposite direction में हैं तो plus करेंगे और एक ही दिशा में जा रही है तो दोनों का अंतर लेंगे मैं आसे करता हूँ कि ये question आपको समझ में आ चुका होगो दोस्तो किसी का भी doubt बचा है तो नीचे comment box में पूछ लीजेगा next question पे चलते हैं दोस्तो question number 6 बहुत ही interesting है और मैं इस question को बहुत ही आसान बनाने वाला हूँ बस आप थोड़ा सा ध्यान से concentration के साथ में देखेगा इसमें बोला जारा रेल गाड़ी P बिंदू A से प्रात 10 बजे चलती है मतलब कि डेल गाड़ी जो P है वो बिंदू A से प्रात 10 बजे चलती है और 60 किलोमेटर परती गंटा की समान गति से सीदे ट्रेक 360 किलोमेटर दूरी तह करने में बिंदू B तक पहुंचती है रेल गाड़ी क्यूं प्रात 11 बजे बिंदू B से चलना प्रारम करती है और एक समान गती से बिंदू A की और जाती है देखे समान गती का मतलब हम यहाँ पे मान के चलेंगे कोई स्पीड होगी जिसकी हमें जरुरत भी नहीं पढ़ने वाले स्पीड की इस कोशन में कोई जरुरत भी नहीं पढ़ने वाले कोई भी स्पीड हो सकती है फिर यहाँ पे बोले जारा रेल गाड़ी P को यह रेल गाड़ी बिंदू B से 120 किलोमेटर की दूरी पर पार करती है यानि कि जो रेल गाड़ी P को यह रेल गाड़ी B बिंदू B से जो आपकी चली थी वो 120 किलोमेटर की दूरी पर पार करती है रेल गाड़ी Q की चाल बताईए अब देखे थोड़ा सा कन्फीजिंग हो गया क्योंकि कोशन थोड़ा हो गया लंबा अब थोड़ा सा मैं विजुलाइज कराता हूँ आपको इस तरीके से थोड़ा सा डाइग्राम बनाके मालीजे यह हमारी पूरी के पूरी एक डिस्टेंस है यह डिस्टेंस कितने है 360 है 360 किलोमेटर की है यहाँ पे बताई दिया अब यहाँ पे एक ट्रेंड एक पॉइंट यह है और बी पॉइंट यह है एक पॉइंट से चलती है एक ट्रेंड इस तरब को एक समानगती से बिंदू A की और चलती है ठीके समान गति से बिंदू A की और चलती है तो यहां पे देखे दोस्तों मैं कुछ आपको साथ गलत बोलत ऐousse Am यहां पे किलोमेटर जो आपके दे रखने है 50 किलोमेटर परती गंटा चाल यहाँ पे दे रखी है तो दोनों की चाल 60 km परती गंटाई रहेगी क्योंकि यहाँ पे समान गती बोली जा रही है साथ मैं आपको यह बोला था कि इस कोशन में स्पीड की जोरत नहीं पड़ने वाले बट आपको कोशन में दे रखा है रेलगाडी P को यह रेलगाडी बिंदू B से 120 km की दूरी पर पार करती है तो यहाँ पर रेलगाडी क्यों की चाल आपको बताने की सिर्फ क्यों की चाल अब मुझे यह बताईए जब यह रेलगाडी चलना परारम करेगी यहाँ से यहाँ तक तो एक घंटे में यह कुछ एक्स्रा चल चुकी होगी और यह जब यहाँ पर इसको मिलती है यह बोला जा रहा है आपर पराद 11 बजे B चलना परारम करती है और एक समान गती से बिंदू A की और जाती है रेलगाडी P को यहाँ रेलगाडी बिंदू B से 120 किलोमेटर की दूरी पर मिलती है यानि कि यहाँ पर 120 किलोमेटर पर मिलती है B बिंदू से यह वाली Q जो रेलगाडी है P रेलगाडी को यहाँ पर पार करती है 120 किलोमेटर दोस्तो आपकी टोटल इस से 360 है अब 360 को जब मैं देखें यहाँ पर इसको मैं रेज कर रहा हूँ भई ठीक है 360 आपकी टोटल दूरी है उसमें से 120 किलोमेटर क्यों वाली जो ट्रेन है आके पार करती है पी वाली ट्रेन को तो यहाँ पर यह माइनस कर ले तो बचा कितना 240 अब 240 किसने कवर किया होगा 240 कवर किया होगा पी वाली ट्रेन जो इस साइड से चल ली थी उसकी चाल कितनी है 240 को 260 से भाग कर लीजे क्योंकि 60 की चाल से वह चल रही है तो यहाँ पर 4 गंटे आपका आजएगा और यह 3 गंटे में 120 किलोमेटर चली है तो 120 को अगर मैं यहाँ पर 3 से भाग कर दूँ तो दोस्तो कितना आएगा 40 किलोमेटर परती गंटा तो यहाँ पर हमारे आप मिल गया कि क्यों की चाल कितनी होगी 40 किलोमेटर परती गंटा होगा यही आपसे कोशन में पूछा गया था मैं आसा करता हूँ दोस्तो कि आपको यह कोशन समझ में आ गया होगा ठीक है चले नेक्स कोशन पर चलते हैं फिर दोस्तो कोशन नमबर सेवन को भी ट्राइ करेगा अच्छा कोशन है भी इसमें बोला जा रहा है संजय और जैकोब एक ही बिंदू से विप्रीद दिसाओं में 7 मिटर सेकिंड और 5 मिटर परती सेकिंड की गति से दोडते हैं ठीक है यहां पर आपको क्या बोला जा रहा है संजय और जैकोब जो है एक बिंदू से विप्रीद दिसाओं में विप्रीद दिसा में चलते हैं 7 मिटर और 5 मिटर परती सेकिंड इनकी जो चाल है ठीक है यहां पर बोला गया कि गति दोडते हैं शुरुआत करते हैं 42 मिनट बाद एक दूसरे कितनी दूरी पर होंगे यह आपको बताना है देखे मान लीजे यहां से इन्होंने चलना है स्टाट के यह इधर को जा रहा है यह इधर को जा रहा है दोनों की चाल जो है 7 है 1 की 5 है 42 मिनट बाद इनकी बीच की दूरी कितनी होगे आपको बताना है तो बहुत ह का minute है अगर इसको 10 की multiply कर लेंगे वही साथ मीटर पर sequence है ये 42 से इह नहीं हो सकता तो इसे 42 कोई सेकिंड। बदल soudo age क्ली साथ की multiply अब इन तीनों की multiply कर लीजें दोस्तों कित्ना हैँ आपका को 17640 सब्सक्राइब निख डूसरा यहां पर यह चलता है पांच मिन्टर पर सेकिन 42 की मल्टिप्लाइस में करेंगे और 60 की मल्टिप्लाइस में भी कर लेंगे यह 17,640 आया है तो यह कितना हैगा दोस्तों 12,600 अब यह इतनी दूरी इन्होंने कवर कर ली पूछा क्या जा रहा है 42 मिनट बाद वे एक दूसरे से कितनी दूरी पर होंगे यह आपको बताना है कुछ नहीं करना यहां पर आपको क्या करना है दोनों को प्लस कर लेना है 17,640 को और 12,600 को प्लस करेंगे दोस्तों कितना हो जाएगा 30,240 ठीक है और यहां पर दोनों की बीच की दूरी आपसे ठीक है क्योंकि यह कितना है आपका मिटर में आया है क्योंकि सेकिंड था और यह आपका तो किलोमेटर आपको उप्शन दे रखे तो इसको डिवाइड करेंगे दोस्तों कितना आएगा 30.24 आ जाएगा 30.24 तो उप्शन ए रटांतर हो जाएगा ठीक है समझ में आ गया गंटा की चाल से चलती है लेकिन y x के जाने के 6 गंटे बाद चलती है y जो है वो x के जाने के 6 गंटे बाद चलती है सुरवाती इस्थान से कितनी दूरी पर दोनों बसे मिलेंगी आपको बताना है ठीक है सुरवाती स्थान से दोस्तों यहाँ पर आपको जो कंडिशन दी यह नहें उसको लिख लिख लिए बस बागी कोशन में कुछ नहीं देखिए कोशन तो कुछ इस परकार है थोड़ा सा विजुलाइज कर लेते है दो बसे जारी है एक तो X और X और Y ठीक है यह दोनों इधर को जारी है 6 गंटे बात चलती है आपकी x वाली ठीक है तो यहाँ पर मैं लिखोंगा 6 बराबर x यह मैं मान लेता हूँ कि यह x दूरी पर मिलेंगी तो अगर यह x दूरी पर मिलेगी तो यह x दूरी को कितने दिरे में cover करेगा भई 20 बटे x को 20 से बाग कर लेंगे x को देखे मैं मान ले यह x दूरी पर मिलेगी इसकी चाल कितनी है y की 50 किलोमेटर परती गंटा तो इसे 50 से भाग कर देंगे समझ गए मैं थोड़ा सा यहाँ पर स्पेस बढ़ा लेता हूँ इनके बीच में अंतर 6 गंटे का है यह x किलोमेटर मैंने मान ले कि x किलोमेटर दूर पर मिलेंगे तो यहाँ पर x को भाग कर लेंगे 20 किलोमेटर परती गंटा से माइनस और यहाँ पर x को भाग कर देंगे पचास मिटर पर सेकिंड से यह दिया ना आपका तो यहां पर देखिए इनको सोल कर लेते हैं अब दोनों का LCM लेंगे कितना हैगा 100 आजएगा 50 का तो यह कितना हैगा 5X माइनस 2X और यह किसके कवल है 6 के क्रोस मल्टिप्लाई कर लीज़े दोस्तों यहां पर 5X में से true X जाएगा तो कितना वजएगा 3X बराबर 600 और X की value कितनी आजएगी 200 यानि कि यहां पर 200 किलोमेटर आपका राइट आंसर हो जाएगा समझ में आ गया यानि कि जो question में आपको बोला गया था सिर्प आपने वो ही लिखा है कुछ भी extra से नहीं किया है वह यहां पर आपको difference जो बताया गया था वो कितना बताया गया था difference आपका दोनों का 6 गंटे बाद चलता है ठीक है तो इनके बीच का difference 6 गंटे का हो गया हमने माना कि यह दोनों के दोनों कहीं X point में मिलेंगे X दूरी पर तो आपने X को भाग किया पहले दो 20 से क्योंकि X जो चलता है 20 km पर ती गंटर Y चलता है 50 से तो X को आपने एक तरह 50 से कर लिया दोनों का अंतर 6 गंटे का है बसी इसको sol कर लीजे ठीक है चले next question पर चलते है दोस्तो question number 9 है इसको आप try करेंगे खुझ से और सभी को आंसर नीचे comment box में बताना है जिसका भी आंसर सही होगा मैं like कर दूँगा ठीक है तो आप comment जिरू बताएगा और दोस्तों आपको वीडियो काशी लगी है देखे आप इस वीडियो को post करेंगे